हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Staircase के डिफरेंट पार्ट का स्टैंडर्ड साइज क्या होता है या क्या रखना चाहिए, जैसे handrail, step, tread, riser, newel post, soffit और लैंडिंग। इन सभी का Staircase बनाते समय क्या साइज रखना चाहिए। इसके साथ साथ इस वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि सीढ़ी बनाने के लिए कम से कम कितनी जगह चाहिए होती है, कम से कम कितनी जगह में हम सीढ़ियाँ बना सकते हैं। तो जानने के लिए वीडियो में बने रहें, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये हमारी Staircase के सीरीज की फोर्थ वीडियो है। बाकी पहले की तीन वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिलेगा, आप चाहे तो उन्हें भी देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप एक बात समझ लीजिए कि सीढ़ियों का मिनिमम साइज मेनली पांच फैक्टर पर डिपेंड करता है, जैसे कि किस टाइप की सीढ़ी है, स्ट्रेट है, सर्कुलर है, स्पाइरल है, डॉग लेग्ड है, एक्सेट्रा। दूसरा ये डिपेंड करेगी आपके प्लॉट के साइज पर कि आप कितनी जगह में घर बना रहे हैं। तीसरा ये डिपेंड करती है राइजर की हाइट पर कि आप राइजर की हाइट क्या रखने वाले हैं। चौथा फ्लोर या बिल्डिंग की हाइट पर, और पांचवा आपकी फ्लाइट की विड्थ मीन्स चौड़ाई कितनी है। मेनली इन पांच फैक्टर पर ही किसी भी Staircase का साइज डिपेंड करता है। आइए अब मैं बताता हूं कि Staircase के किस पार्ट का आपको क्या साइज रखना चाहिए, मीन्स क्या रिकमेंडेड है। तो सबसे पहली बात, अगर हम राइज की बात करें, मीन्स सीढ़ियों की वह ऊंचाई जिस पर हमारे पैर टक्कर मारते हैं और जो ट्रेड को सपोर्ट देता है, उसकी हाइट क्या रखनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर हम राइज की मिनिमम हाइट की बात करें तो आपकी राइज की हाइट कभी भी छह इंच मीन्स एक सौ पचास एम एम या आप इसे आधा फीट भी कह सकते हैं, इससे कम नहीं रखनी है। दूसरी बात, अगर हम राइज की मैक्सिमम ऊंचाई की बात करें तो आपको कभी भी यह आठ इंच मीन्स दो सौ एम एम से ज़्यादा नहीं रखनी है। ये स्टैंडर्ड है राइजर की हाइट का। और उसमें भी कंडीशंस हैं कि अगर रेजिडेंशियल बिल्डिंग है तो उसमें डेढ़ सौ से दो सौ एम एम तक, एक पब्लिक बिल्डिंग में एक सौ बीस से एक सौ पचास एम एम तक, गवर्नमेंट बिल्डिंग में एक सौ चालीस से एक सौ पचास एम एम तक, प्राइवेट कंपनी या फैक्ट्री बिल्डिंग के लिए एक सौ नब्बे एम एम और सिनेमा हॉल के लिए एक सौ पचास एम एम तक स्टैंडर्ड राइजर हाइट कंसीडर की गई है। ओके गाइज, तो ये बात आप हमेशा ध्यान में रखना। आप चाहे तो इन्हें नोट करते चलें या आप हमें सेंड पी पी टी लिखकर कमेंट कर देना, आपको ये पी पी टी भेज दी जाएंगी। दूसरी बात आती है ट्रेड के विड्थ की, कि ये ट्रेड है जैसा कि आप इमेज में देख रहे हो, जिस पर हम पैर रखकर सीढ़ियाँ चढ़ते या उतरते हैं उसे ट्रेड कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम ट्रेड की मिनिमम विड्थ की बात करें तो यह दस इंच मीन्स ढाई सौ एम एम से कम नहीं होनी चाहिए और मैक्सिमम ट्रेड विड्थ बारह इंच या तीन सौ एम एम से ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए। जिसमें रेजिडेंशियल बिल्डिंग में ढाई सौ एम एम से दो सौ सत्तर एम एम तक रख सकते हैं, पब्लिक बिल्डिंग में ढाई सौ एम एम से लेकर तीन सौ एम एम तक रख सकते हैं, गवर्नमेंट बिल्डिंग में दो सौ सत्तर एम एम से तीन सौ एम एम तक रख सकते हैं, प्राइवेट कंपनी या फैक्ट्री के लिए ढाई सौ एम एम होती है और सिनेमा हॉल के लिए ट्रेड विड्थ दो सौ पचहत्तर एम एम स्टैंडर्ड होती है। नेक्स्ट है विड्थ ऑफ स्टेयर। एक स्टेयर की मीन्स एक सीढ़ी के स्टेप की विड्थ यानी चौड़ाई मिनिमम तीन फीट होती है और मैक्सिमम पाँच फीट, जिसमें रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए तो ज़ीरो पॉइंट एट मीटर से वन मीटर तक होती है और पब्लिक बिल्डिंग के लिए वन पॉइंट एट मीटर से टू मीटर तक होती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है लेंथ ऑफ स्टेयर। कौन सी लेंथ जो आपको इमेज में दिख रही है, ये वाली लेंथ, ये लेंथ आपकी कभी भी डेढ़ सौ एम एम मीन्स छः इंच और आधे फीट से कम नहीं होनी चाहिए। ये बात भी आप नोट कर लें। नेक्स्ट है हैंडरेल। हैंडरेल का काम होता है हमारे हाथों को सपोर्ट देना सीढ़ियाँ चढ़ते और उतरते समय। इसकी हाइट कभी भी नौ सौ एम एम से कम नहीं रखनी है ताकि हर हाइट का व्यक्ति इसे आसानी से यूज कर सके। नेक्स्ट है न्यूल पोस्ट। अब ये न्यूल पोस्ट क्या है? तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हो, यह एक कॉलम की तरह एक्ट करता है हैंडरेल को सपोर्ट देने के लिए। इसकी हाइट भी पचहत्तर से नब्बे एम एम के बीच में होनी चाहिए ताकि हर व्यक्ति इसे आसानी से यूज कर सके। नेक्स्ट है हेडरूम। हेडरूम ट्रेड सेंटर से वर्टिकली ऊपर वाले फ्लोर की जो सीलिंग होती है उस तक का डिस्टेंस होता है। यह डिस्टेंस वर्टिकली कभी भी दो मीटर से कम नहीं होना चाहिए ताकि हर हाइट तक का व्यक्ति Staircase कंफर्टेबली यूज कर सके। नेक्स्ट है पिच। अब ये पिच क्या है? पिच Staircase का वह एंगल या स्लोप होता है जो Staircase के इंक्लाइंड मीन्स तिरछा होने से बनता है। यह एंगल कभी भी अड़तीस डिग्री से कम और बयालीस डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इनके बीच में ही होना चाहिए, नहीं तो आपको सीढ़ियाँ चढ़ने या उतरने में थकान व परेशानी महसूस होगी। अब बात करें सोफिट या वेस्ट स्लैब की, तो जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह Staircase की वह इंक्लाइंड स्लैब होती है जिस पर आपकी Staircase कंस्ट्रक्ट की जाती है और इसकी मिनिमम थिकनेस छः इंच मीन्स डेढ़ सौ एम एम से कम नहीं होनी चाहिए। आइए अब बात करते हैं लैंडिंग की मिनिमम विड्थ की। तो फ्रेंड्स, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि लैंडिंग हर Staircase फ्लाइट में क्यों दी जाती है। बेसिकली लैंडिंग Staircase की डायरेक्शन चेंज करने के लिए दी जाती है और यह इसलिए भी दी जाती है ताकि जब आप सीढ़ियों का इस्तेमाल करें तो बीच में इन पर थोड़ा रेस्ट कर सके। ओके फ्रेंड्स, तो अगर लैंडिंग की विड्थ की बात करें तो वैसे तो लैंडिंग की विड्थ कभी भी स्टेयर की विड्थ से कम नहीं होनी चाहिए, पर मिनिमम लैंडिंग विड्थ ढाई फीट होती है और मैक्सिमम साढ़े तीन फीट। नेक्स्ट है फ्लाइट।
फ्लाइट स्टेयर्स की एक अनब्रोकन सीरीज को कहते हैं जो लैंडिंग से शुरू होकर लैंडिंग पर ही खत्म होती है। एक Staircase फ्लाइट में कम से कम तीन स्टेप और मैक्सिमम बारह स्टेप होने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। यह एक स्टैंडर्ड है फ्लाइट का। नेक्स्ट है walking line. Walking line stair की वह विड्थ होती है जो एक आदमी एक्वायर करता है सीढ़ियों पर चलने के लिए। यह पैंतालीस सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट है बिल्डिंग हाइट। आपको floor to floor building height भी दस फीट से कम नहीं रखनी है। और लास्ट है कि हम कम से कम कितनी जगह में सीढ़ियाँ बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वैसे तो मैंने बताया ही था कि यह पांच डिफरेंट फैक्टर पर डिपेंड करता है, पर आपको कम से कम साढ़े सैंतालीस स्क्वायर फीट जगह तो चाहिए ही Staircase बनाने के लिए, जिसमें आप एक स्ट्रेट Staircase बना सकते हैं। अगर आपको ये भी जानना है कि साढ़े सैंतालीस स्क्वायर फीट में Staircase कैसे बनेगी, क्या लेंथ रहेगी, क्या विड्थ रहेगी, राइजर और ट्रेड के क्या साइज रहेंगे, कितने नंबर रहेंगे, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। उसके लिए भी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। ओके फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी सीरीज के फिफ्थ पार्ट के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूँगा। धन्यवाद।